सो, आज इस वीडियो में हम जिस टॉपिक पे बात करने वाले हैं उसका नाम है जूम Registrant को ऑटोमेटिकली Google Sheets में Add करें। ओके सो हम चाहते हैं कि हमारे जूम में जब भी कोई रजिस्ट्रेशन क्रिएट हो तो ऑटोमेटिकली जो है Google Sheets में उसकी डिटेल्स एक न्यू रो बन के Add हो जाएं। ऐसा करने के लिए हमको एक Automation सेट करना होगा, बट एक दिक्कत है। दिक्कत क्या है? दिक्कत यह है कि जूम और Google Sheets के बीच में कोई नेटिव इंटीग्रेशन नहीं है, ना ही इन दोनों के बीच में कोई कनेक्शन है। That's why इन दोनों का कनेक्शन कराने के लिए इस वीडियो में हम यूज़ कर रहे हैं एक थर्ड सॉफ्टवेयर का जिसका नाम है Pabbly Connect, जो कि एक Automation एंड Integration सॉफ्टवेयर है जो हमें हेल्प करेगा जूम को Google Sheet से कनेक्ट करने में। और बेस्ट पार्ट तो ये है कि इस Automation को सेट करने के लिए आपको किसी भी तरह की कोडिंग का आना ज़रूरी नहीं है, एक नॉन टेक्निकल बंदा भी Automation आसानी से सेट कर सकता है। तो ये हम कैसे करेंगे जानने के लिए बने रहिए वीडियो में। ओके सो सबसे पहले हम हमारे ब्राउज़र में टाइप करेंगे P A double B L Y Pabbly dot com, press enter. Okay, Pabbly dot com की ऑफिशियल वेबसाइट सामने आ गई है। फिर हम क्लिक करेंगे प्रोडक्ट्स पे, फिर हम क्लिक करेंगे कनेक्ट पे। ओके, कनेक्ट पे क्लिक करने के बाद हमारे सामने Pabbly Connect का लैंडिंग पेज आ गया है, कुछ इस तरह से दिखता है। Then अब हम क्लिक करेंगे साइन इन पर। मैं साइन इन पर क्लिक करूंगा because मेरा जो अकाउंट है वो ऑलरेडी बना हुआ है Pabbly Connect का। आपको क्लिक करना होगा साइन अप फ्री पे अपना अकाउंट फ्री में बनाने के लिए। ओके, तो मैं क्लिक करता हूँ साइन इन पर। ओके, साइन इन पर क्लिक करने के बाद ये नीचे एक ऑप्शन है कनेक्ट का, वहाँ पे हम क्लिक करेंगे एक्सेस नाउ के ऊपर। ओके, एक्सेस नाउ पे क्लिक करने के बाद हमारे सामने Pabbly Connect का डैशबोर्ड आ गया है। फिर हम क्लिक करेंगे राइट हैंड साइड पे क्रिएट वर्कफ्लो के ऊपर। ओके, then मैं अभी अपने वर्कफ्लो को एक नाम दे देता हूँ, Zoom to Google Sheets. Okay, create पर क्लिक करेंगे। Then Zoom to Google Sheets हो गया हमारे वर्कफ्लो का नाम। एक इंपॉर्टेंट बात आपको बता दूं कि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिलेगा जो कि होगा इसी वर्कफ्लो का, जिस पे क्लिक करके आप यही सेम वर्कफ्लो अपने अकाउंट में यूज़ कर सकते हैं बिना किसी परेशानी के। Then अब हम आ जाते हैं नीचे। ये हमारे सामने एक विंडो आई है जिसको हम कहते हैं ट्रिगर विंडो। ओके, और सेकंड ये जो विंडो है इसको हम कहते हैं action window. Okay, so trigger का मतलब क्या होता है आप सोच रहे होंगे, तो मैं बता दूं ट्रिगर मतलब when this happens, मतलब कि जब भी ऐसा हो, और एक्शन का मतलब do this, ऐसा कर दो। ओके, सो हमारे टॉपिक के अनुसार जूम में जब भी कोई मीटिंग रजिस्ट्रेशन आए, है ना, तो यहाँ पे हम सिलेक्ट करेंगे जूम को। जब भी कोई मीटिंग रजिस्ट्रेशन आए तो ऑटोमेटिकली जो है Google Sheets में उसका डाटा डिटेल्स जो है वो Add हो जाए। ओके, तो हम यहाँ पे एक ट्रिगर चूज़ करेंगे जूम में मीटिंग रजिस्ट्रेशन का होना, और ट्रिगर में हम कॉन्फ़िगर वेबहुक जो है सिलेक्ट कर लेंगे। ओके, देन अभी जूम ने हमको दिए एक वेबहुक यूआरएल और यहाँ पे एक इंस्ट्रक्शन दिया है। देन अब हम आ जाते हैं एक्शन पे। एक्शन, एक्शन के अंदर हम क्या चाह रहे थे कि Google Sheets में जो है रो ऐड हो जाए। ओके, तो हमें यहाँ पे सिलेक्ट करना होगा Google Sheets. Okay, Google Sheets select किया। देन एक्शन इवेंट में यहाँ पे काफ़ी सारे ऑप्शंस हैं, आप चाहें तो जैसा आपका टॉपिक है उस हिसाब से आप इसको सिलेक्ट कर सकते हैं, बट मेरे टॉपिक के अनुसार मैं चाहता हूँ कि ऐड न्यू रो हो, जब भी कोई मीटिंग रजिस्ट्रेशन हो तो ऐड न्यू रो हो Google Sheets में, तो मैं इसको सिलेक्ट कर लेता हूँ। ठीक है, तो अब भी आपको समझ में आ गया होगा कि एक्शन क्या होता है और जूम क्या, ओ सॉरी ट्रिगर क्या होता है। ठीक है, तो अब हम कर लेते हैं वेबहुक यूआरएल जो हमें मिली है इसको कॉपी, और अब हम चल देते हैं हमारे जूम के डैशबोर्ड पर। ठीक है, तो जूम के डैशबोर्ड पर हम चल देते हैं। ये मेरा जूम है, ओके, ये प्रोफाइल है जूम की जिसका है ना। ठीक है, अब हम आ जाते हैं नीचे, एक ऑप्शन है एडवांस का। ठीक है, एडवांस के ऑप्शन पे फिर हम नीचे एक और ऑप्शन है इंटीग्रेशन का, उस पर क्लिक करेंगे। ओके, इंटीग्रेशन पे क्लिक करने के बाद हमको क्लिक करना होगा go to app market place पर। Okay, so go to app market place पर हमने क्लिक किया। देन यहाँ पे हमें ऑप्शन आएगा सामने एक डेवलप का। ओके, डेवलप के ऑप्शन के नीचे एक और ऑप्शन है बिल्ड ऐप का। ओके, तो हमें इस पर क्लिक करना होगा बिल्ड ऐप पर। ओके, देन बिल्ड ऐप पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे काफ़ी सारे ऑप्शंस आ गए हैं, बट हमें जो मतलब है वो है जे डब्ल्यू टी से। तो जे डब्ल्यू टी पहले तो आप सोच रहे होंगे कि क्या होता है, तो जे डब्ल्यू टी का जो फुल फॉर्म होता है वो होता है जेसन वेब टोकन। ओके, और ये मल्टीपल सर्विस के बीच एक सिक्योर कनेक्शन इस्टेब्लिश करने के लिए यूज़ करते हैं हम। ओके, यहाँ ही हम अपनी जो है वेबहुक यू आर एल Add करेंगे, जो हमें ये Pabbly Connect ने हमने यहाँ से जो कॉपी करी थी, Pabbly Connect ने हमें जो दी है वही वेबहुक यू आर एल हमको इसके अंदर कॉपी करना है, बट उसके लिए आपको जे डब्ल्यू टी क्रिएट करना होगा। बट मेरे में ये पहले से ही क्रिएट है, है ना, तो मैं नहीं करूँगा, बट फिर भी मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ कि आपको क्या क्या करना होगा व्यू हेयर पे क्लिक करके। ओके, आपके में ऑप्शन आएगा क्रिएट करने का। ठीक है, तो पहले तो आपको ऐप क्रेडेंशियल्स यहाँ पे जो भी नहीं, यहाँ पे कुछ भी नहीं करना है। फीचर्स में आपको जाना है, आपका जो इवेंट सब्सक्रिप्शन है उसको आप ऑन कर देंगे। देन आप यहाँ पे ऐड न्यू इवेंट सब्सक्रिप्शन पे क्लिक करेंगे। ओके, देन उसके बाद सब्सक्रिप्शन नेम आप जो है डालेंगे, यहाँ पे सब्सक्रिप्शन नेम हम डाल देंगे अपना जूम रजिस्ट्रेंट Registrants. ओके, और यहाँ पे हम एंड पॉइंट यूआरएल जो है यहाँ पे हमको यूआरएल डालनी है हमारी। ओके, ये हमारी यूआरएल हमने यहाँ से कॉपी की, देन हमने इसको यहाँ पे सॉरी यहाँ पे पेस्ट कर दिया। ओके, देन अब हम क्लिक करेंगे ऐड इवेंट्स पे। ओके, ऐड इवेंट्स पे क्लिक करने के बाद अब हमें यहाँ पे चूज़ करना होगा, कहाँ गया, meeting registrant has been created. Okay, इसको हमको चूज़ करना होगा। देन अब हम क्लिक करेंगे डन पर। ओके, डन पर क्लिक करने के बाद हम कर देंगे क्लिक सेव पर। ओके, ठीक है, सेव पर क्लिक कर दिया। देन अब हम क्लिक करेंगे कंटिन्यू पे। ओके, ठीक है, तो your app is activated on the account. So ये हमारा एप्लीकेशन है जो ये एक्टिवेट हो गया है। देन अब हमको क्या करना होगा, अब हमको चलना होगा वापस बैक। ओके, सो हम बैक करते हैं, ठीक है, चेक करते हैं जाके कि हमारा कनेक्ट हो गया है। यहाँ पे वेटिंग फॉर वेबहुक रिस्पॉन्स बता रहा है। अब हमें रिस्पॉन्स जो है वो क्रिएट करना है, तभी Pabbly Connect जो है रिस्पॉन्स अपना रिसीव करेगा। ओके, ना अब हमको क्लिक करना होगा बैक, एक बार और जाएंगे हम, ठीक है। तो अब हमको क्लिक करना होगा मीटिंग्स पे। देन हम मीटिंग्स पे क्लिक करेंगे। ओके, मीटिंग्स पे क्लिक करके हम एक मीटिंग को शेड्यूल करेंगे, ठीक है। शेड्यूल आ मीटिंग पे क्लिक किया। नाउ हाँ, मीटिंग को मैं नाम दे देता हूँ अपना business meeting. Okay okay business meeting, एक सेकंड में इसकी स्पेलिंग करेक्ट कर देता हूँ, बिजनेस मीटिंग कर देते हैं हम इसको। ओके, डिस्क्रिप्शन में हम डाल देते हैं learn how to learn how to earn earn money. Okay, so यहाँ पे हम जो है डेट भी चूज़ कर लेते हैं, ठीक है, डेट हम चूज़ कर लेते हैं thirty first July. Okay, then हम यहाँ पे टाइम भी सिलेक्ट कर लेते हैं, थर्टी फर्स्ट जुलाई को टू पी एम से हमारी जो है मीटिंग स्टार्ट हो जाएगी। ड्यूरेशन जो रहेगा इसका वन आवर का रहेगा, ठीक है, और टाइम जोन हमारा सिलेक्ट है, रिकरिंग मीटिंग नहीं करना है इसलिए इसको रहने देंगे। रजिस्ट्रेशन हाँ रिक्वायर्ड है रजिस्ट्रेशन, ठीक है। ओके, इसको जनरल ऑटोमेटिकली रहने देंगे। ओके, ये वेटिंग रूम भी ऑन रहने देंगे। देन होस्ट जो है इसको हम ऑन कर देंगे, पार्टिसिपेंट्स को भी ऑन कर देंगे, ऑडियो कंप्यूटर ऑडियो बोथ चलेगा, ठीक है। और मीटिंग ऑप्शंस जो भी हैं आप इसको सिलेक्ट कर सकते हैं, कभी भी ज्वाइन एनी टाइम, है ना, जो भी आपको करना है। देन अब हम क्लिक कर देंगे सेव पर। ओके ओके सो सेव पर क्लिक करने के बाद ये हमारी जो मीटिंग है वो शेड्यूल हो गई है। ओके, देन यहाँ पे हमें रजिस्ट्रेशन का लिंक मिला है, इस पर हम क्लिक करते हैं। ओके, सो यहाँ पे रजिस्ट्रेशन फॉर्म कुछ इस तरह से दिखता है। मैं इसकी फील्ड्स भी बढ़ा सकता हूँ, इसमें first name, last name, email और कंफर्म ईमेल है, ठीक है। तो इसको हम बढ़ा देते हैं, एक बार और जाते हैं, नीचे स्क्रॉल करेंगे, देन हम यहाँ पे क्लिक करेंगे अपना एडिट पे। ओके, एडिट पे क्लिक करने के बाद हम क्लिक करेंगे क्वेश्चंस पे। देन क्वेश्चंस पे हम यहाँ पे एड्रेस भी ऐड कर देते हैं, सिटी नेम भी ऐड कर देते हैं, कंट्री भी ऐड कर देते हैं, स्टेट स्टेट भी ऐड कर देते हैं और फ़ोन भी ऐड कर देते हैं, ठीक है। रिक्वायर्ड है ये सब, इसलिए यहाँ भी मैं टिक लगा देता हूँ। ओके, ठीक है। देन हम आपको जो भी इनमें से और भी कुछ सिलेक्ट करना हो तो वो भी कर सकते हैं अपने फॉर्म के लिए। तो मैं सेव ऑल पे क्लिक कर देता हूँ, मुझे सिर्फ इतनी ही डिटेल्स चाहिए मीटिंग के लिए। ओके, देन अब हम फिर से जो है लिंक पे क्लिक करेंगे।
ओके, तो जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पे अब फील्ड्स जो हैं बढ़ गई हैं, ठीक है। तो हम यहाँ पे फिल कर देते हैं नेम एक, ओके हैदर, ठीक है, लास्ट नेम खान, ठीक है, email address terrific Haider seven eight six, sorry I double हो गया, टेरिफ आर डबल होना था, terrific Haider seven eight six at the rate Gmail dot com. Confirm email भी यही है, इसको कॉपी करके यहाँ हम पेस्ट कर देते हैं, ठीक है। एड्रेस जो है हमारा एड्रेस डाल देते हैं, तो सिटी में हम डाल देते हैं भोपाल, ओके। कंट्री हम सेलेक्ट कर लेते हैं इंडिया, यहाँ पे सर्च करके इंडिया, ओके। स्टेट हम यहाँ पे सिलेक्ट कर लेते हैं मध्य प्रदेश, अदर्स पे ही रहने देते हैं इसको। फ़ोन नंबर हम डाल देते हैं, ओके। ये सिर्फ मैं टेस्टिंग के लिए कर रहा हूँ ऐसे ही, है ना, ओके। सब हम क्लिक कर देते हैं रजिस्टर पर, ओके। सो ये फॉर्म हमारा रजिस्टर हो गया है, मीटिंग रजिस्ट्रेशन अप्रूव्ड हो गया है। अब हम चल के चेक करते हैं कि Pabbly Connect के पास ये वाला डाटा पहुंचा कि नहीं, ओके। सो हम आ जाते हैं, ओके। यहाँ सक्सेसफुली जो है रिस्पॉन्स रिसीव्ड हो गया है, यहाँ पे डाटा रिसीव हो गया है जो हमने वहाँ फिल करा था, name Haider, last name Khan, email terrific Haider, address Sundar Nagar, city Bhopal, country India, phone number, सब कुछ सारी डिटेल्स जो है हमारी यहाँ पे आ गई हैं, Pabbly Connect को मिल चुकी हैं, ठीक है। तो हमने हमारी फर्स्ट स्टेप जो थी वो कंप्लीट कर दी है, हमने जूम को इंटीग्रेट कर दिया है Pabbly Connect से। अब हम आ जाते हैं हमारी सेकंड स्टेप पे। सेकंड स्टेप है हमारी कि हमारी Google Sheets में जो है डाटा ऑटोमेटिकली ऐड हो जाए। जो भी डाटा अभी हमें मिला है, किससे, जूम से मिला है Pabbly Connect को, वही डाटा जो है Google Sheets में ऑटोमेटिकली ऐड होने लगे, ओके। सो उसके लिए हमें Google Sheets हमने पहले से ही सिलेक्ट करके रखा है, एक्शन इवेंट भी सिलेक्ट करके रखा है। देन अब हमें सिर्फ कनेक्ट पे क्लिक करना है, ओके। सो हम कनेक्ट पे क्लिक कर देते हैं। देन अब मैं क्लिक करता हूँ ऐड न्यू कनेक्शन पे, ओके। ऐड न्यू कनेक्शन पे क्लिक करने के बाद नीचे एक ऑप्शन आ रहा है कनेक्ट विद Google Sheets, तो उस पर क्लिक कर देंगे, okay. Connect with Google Sheets पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे मेरे जितने भी जीमेल अकाउंट ओपन हैं वो सब यहाँ पे शो हो रहे हैं। अब मैं वही सिलेक्ट करूँगा जिसके अंदर मैं चाहता हूँ, जिस शीट जिस शीट के अंदर मैं अपना डाटा ऐड करवाना चाहता हूँ वो इस अकाउंट में है, तो मैं वही वाला अकाउंट सेलेक्ट कर रहा हूँ। और don't worry, Pabbly Connect is hundred percent safe, तो बिल्कुल बिना सोचे समझे अलाउ कर दीजिए, ओके। अलाउ पे क्लिक करने के बाद ऑथराइजेशन सक्सेसफुल हो गया है, Pabbly Connect Google Sheet से भी कनेक्ट हो गया है, ओके। अब हम आ जाते हैं नीचे, तो यहाँ पे एक ऑप्शन आ रहा है सिलेक्ट स्प्रेडशीट का, जिसमें ऑटोमेटिकली स्प्रेडशीट जो है सिलेक्ट कर ली है, ये जूम Registrants डाटाबेस वाली, ओके। यहाँ पे काफ़ी सारी स्प्रेडशीट्स हैं जो कि मेरे जो अकाउंट मैंने सिलेक्ट किया है उसमें ऐड है। मैं आपको एक बार चेक करवा देता हूँ। मेरे पास काफ़ी सारी जो है Google Sheets हैं, ठीक है, ओके।
वही सब Pabbly Connect में शो हो रही हैं, ठीक है। ये content marketing for SaaS software, ये सारी ये सारी Google Sheets जो हैं वो यहाँ पे शो कर रही हैं। देखिए content marketing for SaaS software, ठीक है, ये सारी जितनी भी वहाँ पे हैं वही सब यहाँ पे शो कर रही हैं, because Pabbly Connect अब मेरे Google Sheets से कनेक्ट हो गया है, तो वहाँ का डाटा यहाँ पे शो हो रहा है। ओके, मैं चाहता हूँ, मैंने पहले से एक शीट बना के रखी हुई है जिसका नाम है जूम रजिस्ट्रेंट डाटाबेस। इसके अंदर मैंने कई सारे कॉलम्स बनाए हैं जिसका ना एक का नाम है event name, last name, address, email, city, phone, country, है ना। तो ये वही सब फील्ड्स हैं जो हमको चाहिए, इसलिए मैंने वही सब ऐड करी हैं और वहाँ से भी हमें वही सब मिली हैं, ठीक है। तो हमको क्या करना होगा, हम चाहते हैं कि बस वो यहाँ पे ऐड हो जाए, तो हमको कुछ नहीं करना उसके लिए, हमें सिर्फ वहाँ जाके सिलेक्ट करना है। ओके, एक बार हम रिफ़्रेश कर लेते हैं। ओके, रिफ़्रेश करने के बाद तो इस शीट का नाम क्या है, जूम रजिस्ट्रेंट डाटाबेस। तो मैं यहाँ पे चल के सिलेक्ट कर लेता हूँ उसको, मैं यहाँ पे सर्च करता हूँ जूम रजिस्ट्रेंट डाटाबेस ही आ गया, तो इसको मैंने सिलेक्ट कर लिया। अब select sheet, sheet one select है ऑटोमेटिकली, पहले चल के हम देख लेते हैं सही सिलेक्ट है, हाँ शीट वन ही है। ओके, सो वो ऑटोमेटिकली सिलेक्ट है पहले से, तो उसको वैसा ही रहने देंगे। इवेंट, ठीक है, तो अब हमें क्या करना है, अब यहाँ पे जो फील्ड्स हैं खाली खाली, इनको हमें फिल करना है। ओके, जो हमें ब्लैंक दिख रही हैं जितनी भी, तो ये फिल हमें करने के लिए सिर्फ क्या करना होगा, डाटा मैप करना होगा, कौन सा वाला जो हमें मिला है जूम से, Pabbly Connect को जो डाटा मिला है, यही सब डाटा बस हमें जाके नीचे मैप करना है। एक एग्जांपल दिखा देता हूँ आपको। इवेंट, मान लीजिए इवेंट है, तो इवेंट पे हम यहाँ पे जूम पे हमें जो दिख रहा है यहाँ पे हम क्लिक करेंगे, सो ये देखिए जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पे इवेंट सामने आ गया है। नहीं मिल रहा आपको तो आप एक बार यहाँ पे सर्च भी कर सकते हैं। देखिए इवेंट आ गया, ये हमने मैप कर दिया, meeting registration created. Okay, event ये है। नेम, नेम भी हम मैप कर देंगे। सो यहाँ पे हम सर्च करेंगे नेम, ओके, ये नेम आ गया हैदर, ठीक है। ये वही डाटा है दोस्तों जो हमें यहाँ पे मिला है, है ना, ये वही डाटा है, ये नेम जैकी ये हैदर, है ना, जूम से जो हमें मिला है ये वही वाला डाटा है। तो हैदर जो है ये भी हमने मैप कर दिया, ठीक है। नेम, लास्ट नेम भी हम मैप कर देंगे, लास्ट नेम सर्च कर लेते हैं, ये आ गया लास्ट नेम। ओके, एड्रेस भी मैप कर देते हैं, एड्रेस सर्च कर लेते हैं, एड्रेस, सॉरी स्पेलिंग गलत हो गई, एड्रेस ये रहा सुंदर नगर। ओके, ईमेल, ईमेल भी मैप कर देते हैं, सर्च कर लेते हैं ईमेल, ये रहा ईमेल। ओके, ईमेल भी मैप कर दिया। सिटी भी मैप कर देते हैं, सिटी ये रही भोपाल, इसको भी मैप कर दिया। फ़ोन, फ़ोन नंबर भी मैप कर देते हैं, ये रहा फ़ोन नंबर, इसको भी मैप कर दिया। कंट्री, कंट्री भी मैप कर देते हैं, सर्च करेंगे कंट्री, ठीक है, ये आ गई इंडिया, कंट्री भी हमने मैप कर दी। अब हमको क्लिक करना है save and send test request पर। ओके, सो मैं क्लिक करता हूँ save and send test request पर। ओके, So save and send test request पर क्लिक करने के बाद जो है यहाँ पे सक्सेसफुली रिस्पॉन्स जो है रिसीव्ड हो गया है और ये बोल रहा है कि वहाँ पे Google Sheets में जो हमने पर्टिकुलर Google Sheet सिलेक्ट की थी वहाँ पे डाटा ऑटोमेटिकली ऐड हो गया है। तो चल के हम चेक कर लेते हैं Google Sheets में। हाँ, तो यहाँ पे सक्सेसफुली जो है डाटा ऐड हो गया है, ठीक है, जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं। जूम कर लेता हूँ। ओके, तो जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं यहाँ पे डाटा सक्सेसफुली ऐड हो गया है, ठीक है। नेम है ना, last name, address, email, city, phone, field, city, phone number है ना, कंट्री, सब जो है ऐड हो गया है ऑटोमेटिकली, है ना। तो हमने क्या किया, सक्सेसफुली इंटीग्रेट कर दिया दो सॉफ्टवेयर्स को जिनके अंदर कोई कनेक्शन नहीं था with the help of Pabbly Connect. किस किस को इंटीग्रेट कर दिया भैया हमने हमने इंटीग्रेट कर दिया जूम को Google Sheets से with the help of Pabbly Connect. अब चल के हम एक बार चेक कर लेते हैं कि हमारा जो वर्क फ्लो है वो प्रॉपर काम कर रहा है या नहीं, अच्छे तरीके से काम कर रहा है कि नहीं। तो हम चल देते हैं वापस एक बार और रिस्पॉन्स क्रिएट करने उस पेज पे, एक बार और हम चल के फिल कर देते हैं हमारी जो है डिटेल्स। एक बार इसको रिफ़्रेश कर लेता हूँ तो ये फिर स्टार्टिंग से आ जाएगा। ओके, लिंक हम यहाँ से कॉपी करेंगे, एक बार और यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। देन ये लिंक जो है इसको हम फिर से फिल कर देते हैं, ठीक है। मैं नाम चेंज कर देता हूँ, हैदर ख़ान की जगह मैं कर देता हूँ इकराम, इकराम ख़ान, है ना। इनका ईमेल एड्रेस रहेगा Ikram seven eight six at the rate Gmail dot com. यहाँ पे भी चेंज कर देता हूँ, Ikram seven eight six at the rate Gmail dot com. Address रहेगा इनका अपना कोहे फ़िज़ा। ओके, सॉरी, अपना सिटी में लिख देते हैं हम भोपाल, सेम सिटी के हैं ये, भोपाल। ओके, देन कंट्री यहाँ पे हम सेलेक्ट कर लेते हैं इंडिया। ओके, देन स्टेट अपने आप हो जाएगा और यहाँ पे हम नंबर डाल देते हैं उनका। ओके, तो नंबर डाल दिया। अब हम क्लिक कर देते हैं रजिस्टर पर। ओके, सो रजिस्टर पर क्लिक करने के बाद मीटिंग मीटिंग रजिस्ट्रेशन अप्रूव्ड, ठीक है, यहाँ पे सक्सेसफुली बता रहा है। अब हम चल के चेक करते हैं कि हमारे वो Google Sheets में ऑटोमेटिकली जो है इनकी ये जो फील्ड्स इन्होंने भरी हैं वो वहाँ पे ऐड हुई हैं या नहीं। सो यहाँ पे ऐड हो गई हैं फील्ड्स जो हैं, देखिए name Ikram, last name Khan, address और जो हमने चेंज किया था ईमेल, बाकी सब, और फ़ोन नंबर इंडिया, ठीक है। तो यहाँ पे अब जब भी कोई ये जो हमारा फॉर्म है, ये ये वाला फॉर्म यहाँ से एक बार मैं एक बार और कॉपी कर लेता हूँ, ठीक है। ये वाला फॉर्म जो है हमारा, इस फॉर्म पे जब भी कोई आके अपना डिटेल्स फिल करेगा, कोई भी हो चाहे अपनी डिटेल्स फिल करेगा, चाहे वो सौ हो या हज़ार हो, अनलिमिटेड लोग आके यहाँ पे अपनी डिटेल्स फिल करेंगे, तो वो सभी का डाटा जितने भी हैं यहाँ पे एक के बाद एक न्यू रो ऐड होती चली जाएगी, उनका डाटा यहाँ पे आता जाएगा। जैसे कि ये हैदर और इकराम का आया, अभी नया कोई बंदा आएगा तो उसका भी डाटा ऐड होता चला जाएगा अनलिमिटेड रोज़ में, ठीक है, कोई उसमें दिक्कत नहीं आएगी। अभी हमने सेट कर दिया, ये ऑटोमेटिक काम करेगा अब, ठीक है। तो हमने सक्सेसफुली क्या करा, हमने सक्सेसफुली इंटीग्रेट कर दिया है दोनों को, किसको, जूम को Google Sheets से। और ना सिर्फ जूम और Google Sheets को, आप मल्टीपल एप्लीकेशंस को इंटीग्रेट कर सकते हैं with the help of Pabbly Connect. आखिरी में एक बार और बता दूं मैं आपको कि ये, अ, इस, इसका वर्कफ्लो जो है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा लिंक, उसका लिंक पे क्लिक करेंगे तो सेम वर्कफ्लो आप अपने अकाउंट में क्लोन कर सकते हैं और यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। इस वर्कफ्लो से रिलेटेड आपको कोई भी परेशानी आती है, वर्कफ्लो में कोई दिक्कत आती है, आपके कुछ क्वेश्चंस होते हैं, तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं admin at the rate Pabbly dot com पर एंड अपने क्वेश्चंस पूछ सकते हैं यहाँ दी हुई लिंक पर। ओके, एंड I hope कि आपको ये वीडियो समझ में आया होगा, और अगर ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा तो वीडियो को लाइक करना मत भूलेगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा और सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिएगा। Thank you so much.